क्या कर रहे हैं बड़े प्लेयर और क्या चाहते हैं वो, मतलब मार्केट को ऊपर लेके जाना चाहते हैं या नीचे, ये हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखें तो आज Nifty में दो सौ छियालीस पॉइंट की बढ़त रही और वहीं हम लोग कल देखें तो ये दो सौ अठारह पॉइंट की गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा था। मतलब बहुत ही वोलेटिलिटी वोलेटिलिटी हमको मार्केट में देखने मिल रही है, continue up down up down Nifty में हमको देखने मिल रहा है। अब समझने की कोशिश करेंगे हम टेक्निकल चार्ट की हेल्प से कि कहाँ जा सकता है Nifty और banknifty का परफॉर्मेंस, मतलब Nifty ऊपर जा सकती है या नीचे। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अब देखें तो हम लोग पहले भी बात कर रहे थे कि किस तरीके से Nifty इस लेवल से नीचे नहीं आएगी ऐसा लगता है। क्या रीज़न थे इसके पीछे? अब देखें तो जो लो बना था पंद्रह हज़ार छह सौ अस्सी के लेवल्स के नज़दीक में, वहाँ से एक हाई बना। ये हाई था फोर अप्रैल को अठारह हज़ार एक सौ चौदह का, और वहाँ से फिर एक फॉल आया जो एक रिट्रेसमेंट पचास परसेंट रिट्रेसमेंट के नज़दीक में ट्रेड कर रहा है। और ये कंफर्म इसीलिए होता है कि बहुत दिन से, मतलब छः से ज़्यादा ट्रेडिंग सेशन यहाँ पे स्पेंड किया है प्राइस ने, मतलब प्राइस इस लेवल को ब्रेक नहीं कर रहा है, इस लेवल को रिस्पेक्ट दे रहा है। ऐसा लगता है कि यहाँ पे यहाँ पे मूवमेंट के बाद वापस price up trending up trending move में वापस ट्रेड करेगा। हम लोग ये देख सकते हैं किस तरीके से प्राइस इन बिटवीन यहाँ पे ही घूम रहा है। अब देखें तो किस तरीके से रिटेलर को बड़े प्लेयर एग्जिट करने की कोशिश करते हैं। हम लोगों ने देखा कि कंफर्मेशन मिली हमको कि Nifty यहाँ से अप ट्रेंडिंग हो जाएगा। हम लोग इस कैंडल की बात कर रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद एक गैप डाउन ओपनिंग रही, हम लोग इस कैंडल की बात कर रहे हैं। मतलब कल के दिन कल के दिन मार्केट में जो सेलिंग प्रेशर था कि जो इंटरेस्ट रेट है वो हाइक है, जो इन्फ्लेशन है वो हाइक है, बाद में कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं चाइना में, चाइना में फियर है कि वापस लॉकडाउन्स होंगे, ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, ये सब चीज़ें कल मार्केट में आई और मार्केट ने उसको रिएक्ट किया। और देखें तो दो सौ अठारह पॉइंट कल Nifty डाउन रहा, मगर Nifty ने अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं किया जहाँ पे सस्टेन कर रहा था, और आज वापस Nifty पॉजिटिव हो गया, दो सौ छियालीस पॉइंट Nifty प्लस रहा। अब यहाँ से देखें तो जो सबसे पहला टारगेट है वो seventeen thousand five hundred का लगता है। उसके बाद हम लोग एटीन थाउजेंड के लेवल्स पे भी Nifty को जाता हुआ देख सकेंगे। अब बात करते हैं हम लोग वीकली चार्ट्स की।
वीकली चार्ट्स में देखें तो इस वीक में किस तरीके से आज के एक्शन से ये ये समझ में आता है कि Nifty सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है इस लेवल को। और हम लोग कंटिन्यू बात कर रहे थे कि जो मंथली चार्ट है वो दिखा रहा है कि वीकली बेसिस पे हायर लो एस्टेब्लिश होगा, और हम लोग यहाँ पे ये चेक कर रहे हैं कि किस तरीके से किस तरीके से जो Nifty है वो एक हायर लो एस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा है वीकली चार्ट्स पे। प्रीवियस जो डोजी टाइप का कैंडल था, हम लोग लास्ट वीक का हम लोग देख रहे हैं इस कैंडल को, ना यहाँ पे बायर विन हुए ना सेलर। और जो फॉलोअप कैंडल है इस इस वीक की इस वीक की जो फॉलोअप कैंडल बन रही है वो ये दिखाती और ये दर्शाती कि यहाँ पे बायर बाइंग करते हुए जा रहे हैं, मतलब यहाँ पे प्राइस ऊपर की तरफ वो मूव कर रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि प्राइस वापस यहाँ से अप ट्रेंडिंग मूव लेगा। अब बात करते हैं हम लोग मंथली चार्ट पे। मंथली चार्ट की बात करें तो लास्ट मंथ में, मार्च मंथ में जो पंद्रह हज़ार छह सौ अठासी के लेवल्स को Nifty ने टच किया था, वहाँ से काफ़ी शानदार बाइंग की और जो क्लोजिंग की थी वो की थी सत्रह हज़ार चार सौ के लेवल्स पे, मतलब नीचे से चौबीस सौ पॉइंट बायर्स ने Nifty को ऊपर खींचा था। मतलब वो क्लियर कट ये दिखा रहे थे कि बायर बहुत एग्रेसिव है इस प्राइस पे, और वही एक्शन हमको वीकली अप्रैल मंथ में मंथली चार्ट पे देखने के लिए मिला। यहाँ पे देखें तो पहले चार्ट पॉजिटिव था कैंडल ये, उसके बाद धीरे धीरे प्रॉफिट बुकिंग आई। ओवरऑल Nifty अब ऐसा लगता है कि धीरे धीरे सेटल डाउन हो रहा है और यहाँ से वापस Nifty अप ट्रेंडिंग मूव में ट्रेड करेगा, तो यहाँ से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है। अब बात करते हैं हम लोग banknifty की। banknifty का जो प्राइस एक्शन है वो इतना क्लियर नहीं है जितना क्लियर हमको Nifty का देखने मिल रहा है। यहाँ पे देखें तो banknifty ने भी पचास परसेंट के नज़दीक में रिट्रेसमेंट किया और वो एकदम क्लियर कट का जो रिट्रेसमेंट है वो हमको देखने नहीं मिलता। यहाँ पर हम लोग ये देख सकते हैं किस तरीके से पचास परसेंट के नज़दीक में रिट्रेसमेंट किया और आज गैप अप ओपनिंग के साथ तीन सौ बाईस पॉइंट banknifty प्लस रहा। कल देखें तो banknifty में भी काफ़ी गिरावट हमको तो नहीं, मगर गैप डाउन ओपनिंग की वजह से एक टाइम में पाँच सौ पॉइंट banknifty डाउन था और क्लोजिंग होते होते सैंतीस पॉइंट प्लस रहा। मतलब कल दो सौ अठारह पॉइंट Nifty माइनस थी और bank Nifty सैंतीस पॉइंट प्लस। आज देखें तो Nifty दो सौ छियालीस पॉइंट प्लस है और bank Nifty दो सौ बाईस पॉइंट प्लस है। हम लोग आज चेक ये कर रहे हैं करंट प्राइस पे। तो यहाँ से देखें तो सस्टेन करता हुआ दिख रहा है Nifty भी, banknifty भी, और ऐसा चांसेस है कि यहाँ से banknifty वापस अप ट्रेंडिंग मूव में ट्रेड कर सकता है। अब वीकली बेसिस पे देखें तो वीकली बेसिस पे किस तरीके से किस तरीके से सस्टेन हो रहा है प्राइस हम लोग ये देख सकते हैं और बायर यहाँ से एग्रेसिवली नीचे के लेवल से बाइंग कर रहे हैं, ये हमको देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ से जो banknifty का जो इस वीक का जो कैंडल है ये दर्शाएगा और ये बताएगा कि आगे के प्राइस एक्शन कहाँ जा सकते हैं, मगर यहाँ पे प्राइजेज सस्टेन कर रही हैं, मतलब एक अच्छा संकेत है पॉजिटिव साइड में।
बात करें मंथली चार्ट में तो मंथली चार्ट में हम लोग ये देख सकते हैं कि किस तरीके से मार्च मंथ में एग्रेसिवली बाइंग की थी बायर्स ने, लोअर लेवल से, मतलब thirty two thousand two hundred के लेवल से बाइंग की और जो क्लोजिंग की वो की thirty six thousand three hundred के लेवल पे, फोर हंड्रेड के लेवल पे, मतलब चार हज़ार पॉइंट नीचे से banknifty को खींचा था ऊपर की तरफ बायर्स, मतलब बायर ज़्यादा एग्रेसिव थे। तो ओवरऑल उन्होंने बात समझी अभी तक Nifty और banknifty में कि यहाँ से एक पॉजिटिव सेंटीमेंट दिख रहे हैं और अब ऐसा लगता है कि मार्केट यहाँ से एक अप ट्रेंडिंग मूव लेगा। बात करते हैं हम लोग ई एम एस पे कैसा रहा आज मार्केट। तो डेली चार्ट की बात करें तो डेली चार्ट पे फाइव ई एम ए के ऊपर आ चुका है Nifty, जो एक अच्छा संकेत है। Fifty E M A, thirteen E M A, twenty E M A के नीचे है। वीकली बेसिस की बात करें तो वीकली बेसिस पे हम लोग ये देख सकते हैं thirteen E M A, twenty E M A, five E M A her E M A के नीचे है और फिफ्टी ई एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है Nifty, जो एक अच्छा संकेत है। मंथली कैंडल की बात करें तो फाइव ई एम ए के नीचे है, बाकी सब ई एम एस के ऊपर ट्रेड कर रहा है Nifty, जो एक अच्छा संकेत है। अब बात करते हैं हम लोग banknifty के ई एम एस की। banknifty ई एम एस की बात करें तो फाइव ई एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है आज Nifty. देखिए तो thirteen E M A, twenty E M A, fifty E M A, her E M A के नीचे है banknifty अभी भी, और two hundred E M A और फाइव ई एम ए के ऊपर है डेली चार्ट में, जो एक अच्छा संकेत है। वीकली चार्ट्स की बात करें तो वीकली चार्ट में फिफ्टी ई एम ए के ऊपर सस्टेन कर रहा है, जो एक अच्छा संकेत है। और बात करें मंथली चार्ट में तो मंथली चार्ट में five E M A, thirteen E M A, five E M A के नीचे है, बाकी थर्टीन, ट्वेंटी, फिफ्टी हर ई एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है Nifty, जो एक अच्छा संकेत है। अब बात करते हैं हम लोग कि एफ I S का इन्वेस्टमेंट क्या रहा। एफ I S actually क्या कर रहे हैं, वो मार्केट को बाइंग साइड देख रहे हैं या सेलिंग साइड देख रहे हैं, वो मार्केट में अपनी पोजीशंस कहाँ बना रहे हैं, ये समझने की कोशिश करेंगे हम लोग स्टॉक एज की साइड पे, जहाँ पे बहुत बेहतरीन और क्लियर कट पिक्चर हमको देखने मिलती है एफ I S का डेटा, कैश का, फ्यूचर ऑप्शन, हर चीज़ का। और हम लोग मोस्ट ऑफ प्रेफर कैश करते हैं क्योंकि कैश में हमको ये समझ में आता है कि एक्चुअली वो पोजीशन क्रिएट क्या कर रहे हैं। फ्यूचर ऑप्शन में वो कहीं ना कहीं अपनी पोजीशन हेज करते हैं, मतलब फ्यूचर अगर buy किया है तो ऑप्शन राइट किया है, ऑप्शन अगर buy किया है तो put राइटिंग की है या call राइटिंग की है। अब देखें तो पच्चीस अप्रैल मतलब कल के दिन उन्होंने तीन हज़ार तीन सौ दो करोड़ का माल नेट में sell किया था, मतलब वो मार्केट में भी प्रॉफिट बुकिंग करते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल देखें सिर्फ अप्रैल मंथ की बात तो वो अप्रैल मंथ में कंटिन्यू छः तारीख से, यहाँ पे देखें तो छः तारीख से कंटिन्यू sell में है। बात करें मंथली चार्ट पे तो मंथली चार्ट की बात करें तो इस मंथ में अप्रैल मंथ में अभी तक वो बत्तीस हज़ार पाँच सौ नौ करोड़ का माल बेच चुके हैं, मतलब वो मार्केट में कंटिन्यू प्रॉफिट बुकिंग करते हुए दिख रहे हैं। अब बात करते हैं हम लोग एन एस ई की साइड पे क्या रहा मार्केट आज, कौन कौन सी कंपनी प्लस रही, कौन कौन सी कंपनियां माइनस रही, कौन कौन सी कंपनी में ज़्यादा वैल्यू की ट्रेड हुई, कौन कौन सी कंपनी में ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई, सब कुछ हम लोग समझने की कोशिश करेंगे एन एस ई की साइड पे।
अब देखें तो दो सौ छियालीस पॉइंट प्लस रहा Nifty, सत्रह हज़ार दो सौ के नज़दीक में ट्रेड कर रहा है क्लोजिंग पे, एक पॉइंट चार छह परसेंट अप रहा। देखें तो बयालीस कंपनियां प्लस रही और आठ कंपनियां माइनस रही। बढ़ने वाले शेयर्स में Adani port, Bajaj auto, Hero MotoCorp, power grid, Titan रहे। गिरने वाले शेयर्स में O N G C, Apollo hospital, Axis bank, Hindalco और मारुति रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर अगर आज हम लोग देखें तो Adani port, Reliance industry, Ruchi soya, I C I C I bank, H D F C bank में सबसे ज़्यादा वैल्यू की ट्रेड हुई। क्वांटिटी ट्रेड कहें तो Idea, Future Consumer, Yes Bank, G T L Infra में सबसे ज़्यादा आज क्वांटिटी ट्रेड हुई। अगर मैं आपको थोड़ा सा भी स्टॉक मार्केट के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी स्टॉक मार्केट के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।